प्रेक्टिस सेट 6.4 नमबर बन का पर्ट 4 इसको सिंप्लिफाइ करना है सोल्यूशन एज इस वियूशन को लिख देते हैं एक्सट स्क्वार माइनस 5 एक्स माइनस 24 X plus 3 X plus 8 X square minus 64 X minus 8 का whole square अब इसके बाद क्या करेंगे इसका factor निकालेंगे X square minus 5 X minus 24 का factor अलग से निकाल लेते हैं factor इसका factor of X square minus 5 X minus 24 इसी direct भी कर सकते थे लेकिन आसानी के लिए तो अंडरेस्टेंडिंग जदक के लिए हो इसलिए ऐसा करना है इसका factor निकालना है X square minus 5 X यह trinomial के form में है trinomial का factor इस तर से निकालते हैं उसी तर से निकालेंगे X square का coefficient बन है यह 24 है इन दोनों को multiply करेंगे multiply करने के बाद क्या हो जाएगा 1 to 24, 24 हो गया और 24 को इका factor इस तर से निकालेंगे कि वो 5 X minus 5 के बराबर आ जाए तो अब 24 को factor निकालते हैं 2 1 the 2, 2 2 the 4 2 6 the 12 2 3 the 6 यह 24 की जगह पे क्या हो गया 22 multiplied by 2 multiplied by 2, multiplied by 3 यह 24 की जगह पे हो गया अब यह 8 और 3 अगर इसका एक group बनाते हैं 8 और 3 एक भी क्या हो रहा है 8 में से 3 गटाते हैं तो 5 आता है इसका एक group बना लें और इसका एक group बना लें 8 और 3 का 8 और 3 को multiply करने का 24 आया तो और 8 and 3 को subtract करने से 8 minus 3 करने से minus 8 plus 3 करने से minus 5 आ रहा है तो इनके help से यहां पर इसका factor बनेगा, अब यहां x square, minus 5x की जगह पर, minus 8x plus 3x, minus 5x की जगह क्या लिखा, minus 8x plus 3x, minus 24 as it is लिग दिया, यह minus 8x plus 3x, इसको लाने के लिए यहां काम करना पड़ा हमें, 24 को 1 से multiply किया, 24 आया, फिर 24 का factor निकाल आया, 2 into 2 into 2 into 3 आया, फिर उसके बाद इस group में थोड़ा सुचना पड़ेगा, यह तो ठीक है, 2 into 2 into 2 into 3 हो गया, अब इसमें कैसे couple बनाएं, ताकि उसका plus minus करने पे minus 5 के बर 3, अगर यह ऐसा करते हैं, तो यह minus 5 के बराबर आ जाएगा, तो अब हमें line of action मिल गया, इसको करने का, तो यह x, x minus 8, यहां भी इसका group एक बनेगा, इसका group एक बनेगा, यह plus 3, x minus 3, adds a 24 होता है, 8, तो यह x minus 8, यह x plus 3, तो यह factor of x square minus 5, x minus 24, इसका factor x minus 8, x plus 3 यहां पे आ गिय करेंगे, जब question को further solve करेंगे तो, यह x plus 3 और x plus 8 तो यह फैक्टर के फॉर में इसको करने की ज़रूद नहीं है, अब यहां पे एक चीज और है, इसका भी factor निकाल लेते है, x square minus 64, factor of x square minus 64, तो यह x का whole square minus 64, 8, तो 64 होता है, minus 8 square, तो यह a square minus b square के form में आ गिया, और a square minus b square का formula, a square minus b square is equal to a plus b multiplied by a minus b, तो यह x plus 8 multiplied by x minus 8, तो यह x square minus 8 square का भी factor आ गिया, अब x minus 8 square के form में है, तो इसको x minus 8 multiplied by x minus 8 लिख देंगे वहां पे, और अब क्या करेंगे, according to question, according to question, question एक पर तो फिर लिख देते हैं है, आपर, question हमारा है, x square minus 5x minus 24 upon x plus 3, x plus 8 multiplied by x square, x square minus 64 upon x minus 8 का whole square, यह question है मारा, same question है यहाँ पर लिख दिया, अब जो factor है उसकी value को हम put करेंगे, अब equal to का sign लिख देंगे है, x square minus 5x minus 24 की जगह पे, already factor हम निकाल चुके हैं, कि उसको यहाँ पर पूट करेंगे, तो क्या factor निकल के आया है, x minus 8 multiplied by x plus 3, यह factor already पहले निकल के आ चुका है, किसका factor आया है, x square minus 5x minus 24 का आया है, यहाँ पर x plus 3, x plus 8 as it is लिख देंगे, इसका factor निकाल निकालने के जोरोत नहीं है, बाद में कटेगा, जो हमने factor निकाला है उससे कटे गई है, हाँ, अब x square minus 64, already factor निकाल चुके है, x plus 8 और multiplied by x minus 8 उसको लिख देते हैं हाँ पर, x plus 8, x minus 8 इसे भी लिख दिया, अब यह x minus 8 का whole square है, तो इसको x minus 8 जैसे a square कहीं पर हो, तो a into a लिख सकते हैं, जा a into a कहीं पर है, तो a square लिख सकते हैं, इसी तरह से x minus 8 का whole square, और multiplied by x minus 8 लिख सकते हैं, यह basic principles है mathematics का, अब यहाँ पर काम होगा, अब x minus 8 यहाँ है और x minus 8 यहाँ है, यह वाला x minus 8 और यह वाला x minus 8 काटी है, बना गिया यहाँ पर, यहाँ पर x plus 8 है, यह x plus 8 और यह x plus 8 काटी है, 1 भी लिख सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, यहाँ x plus 3 है, यहाँ भी x plus 3 है, यह काटी है, की जगह पे 1 1 बच गया अब यह क्या हो गया 1 upon 1 अब 1 upon 1 क्या होता है 1 तो इसका answer क्या है 1 इस वाले question का question number practice at 6.4 के question number 4 का answer 1 practice at 6.4 simplify करना है question number 1 का पांचमा पार्ट है question है 3 x square minus x minus 2 divided by x square minus 7 x plus 12 division 3 x square minus 7 x minus 6 upon x square minus 4 यह question है अब इस course का solution के लिए सबसे पहले क्या करते हैं सबसे पहले यह division की जगह पर multiplication कर जाते हैं तो 3 x square minus x minus 2 upon x square minus 7 x plus 12 division की जगह पर multiplication तो multiplication जब करेंगे तो क्या करेंगे यह denominator numerator हो जाएगा numerator denominator हो जाएगा ऐसा हम जानते हैं already यहाँ पर x square minus 4 यह denominator हो गया जो के पहले denominator था और नीचे 3 x square minus 7 x minus 6 हो गया यह ऐसा क्यों हुआ इसलिए कि already हम जानते हैं कि अगर a upon b divided by c upon d होता है तो इसको हम क्या कर सकते है a upon b into d upon c या a upon b अगर माल लिया कि इसको division के form में लिखते हैं पहले c upon d ultimately यह d upon c हो जाएगा a upon b multiplied by d upon c हो जाएगा क्या हो जाएगा numerator denominator हो जाएगा denominator numerator हो जाएगा ठीक है अब इसके बाद फिर इसका इसका factor निकाला जाएगा यहां पर number a factor of 3x square minus x minus 2 3x square minus x minus 2 इसका factor निकालना है तो इसका यह क्या है यह trinomial के form में है यहां पर यह 2 है यह 3 है तो यहां पर इसका factor निकालने के लिए क्या करेंगे 2 और 3 को multiply करेंगे 6 होगा फिर 6 का 6 का क्या करेंगे factor निकालेंगे 2 3 is the 6 तो 2 into 3 6 is equal to 2 into 3 अब यह 2 into 3 का group बनाएगे तो 2 into 3 यहां पर minus 1 आना चाहिए 2 और 3 को इस तरह से लिखना है सब टैक्षन में या addition के form में कि minus 1 आना चाहिए तो 3 x square क्या लिखेंगे यहां पर minus 3 x plus 2 x minus 3 x plus 2 x लिखने से क्या हुआ यह minus x के बराबर आ गया अब फर्दर यह 3 x common यह इसका एक group हो गया और इसका एक group हो गया 3 x common आ गया x minus 1 यह 2 common ले लिया तो x minus 1 यह x minus 1 यह 3 x plus 2 यह हमारा 3 x square minus x 3 x square minus x minus 2 का factor आ गया क्या आ गया x minus 1 in bracket 3 x plus 2 इसी तरह से एक दूसरा और और भी कही चीज़ें है हम पर x square minus 7 x plus 12 यह भी trinomial के form में है और इसका भी इसी तरह से factor निकलना पढ़ेगा तो लिखते है factor of x square minus 7 x plus 12 अब यहां 12 है 12 को का factor क्या होगा 12 और 1 है 12 x 1 is equal to 12 12 का factor निकालेंगे तो 2 6 x 12 2 3 x 6 तो यहां पर 3 x 2 x 2 यहां पर अब यह 7 के बराबर लाना है तो 7 के बराबर लाने के लिए क्या करना पढ़ेगा यह यह यहां पर 12 is equal to 2 x 2 x 3 4 और 3 इसका इसका अगर group बनाते हैं 2 to the 4 और 3 का तो 7 हो जाता है तो 4 और 3 का यहां पर group बनाएंगे 4 और 3 का यहां पर x square minus 3 x minus 4 x plus 12 4 और 3 minus 4 minus 3 minus 7 हो गया इसका और इसका एक group बनाएंगे x minus 3 minus 4 x minus 3 x minus 3 यह x minus 4 फैक्टर क्या आ गया x minus 3 और x minus 4 फैक्टर आ गया किसका x square minus 7 x plus 12 का उसके बाद एक और पर है यहां पर 3 x square minus 7 x minus 6 x square minus 4 है उसका भी फैक्टर निकाल लता हूं x square फैक्टर आ फैक्टर आ एक्स square minus 4 यह क्या हो जाएगा x का होल स्कॉयर मैनस 2 का होल स्कॉयर यह x plus 2 multiplied by x minus 2 यह x square minus 4 का फैक्टर आ हो गया एक और है हमारा दी 3 x square minus 7 x minus 6 3 x square factor of 3 x square minus 7 x minus 6 3 x square minus 7 x minus 6 यह भी टाइनोमियल है 6 x 3 को multiply करने के बाद 6 multiplied by 3 18 आ रहा है और यह x 18 का factor निकालेंगे तो 2 9 जा 18 7 की बराबर लाना है तो 9 2 और 9 की मतब से 7 हमारा आ जाएगा minus 9 plus 2 अगर लिखेंगे minus 9 x plus 2 x तो minus 7 x आ जाएगा तो इससे यह 18 की जगह पर क्या लिखना है 3 x square minus 3 x square minus 9 x 3 x 6 x 18 2 9 x 18 3 x 3 x 9 यहाँ पर लाना है क्या 7 लाना है यहाँ तो यहाँ पर क्या लिखेंगे 9 और 2 9 और 2 लिखेंगे तो यह plus 2 है यह ठीक है यह plus 2 हो गया यह minus 9 हो गया इसका एक 3 x common आ गया यहाँ पर 1 आ गया यहाँ पर 3 आ गया x minus 3 यहाँ फे तुबाहर ले लिया x minus 3 x minus 3 x plus 2 x minus 3 3 x plus 2 x minus 3 3 x plus 2 यह is का factor आ गया तो हमारा question क्या है 3x square as according to question according to question फिर लिख लेखते हैं एक मताव यहां पे उसका according value 3x here 3x square minus x minus 2 upon x square x square minus 7x plus 12 x square minus 4 3x square minus 7x minus 6 3x square minus x minus 2 upon x square minus 7x plus 12 यहां में multiply sign लिख रहे हैं उसको अलड़ी denominator को numerator numerator बना चुके हैं तो x square minus 4 हमारा उपर चला गिया है अब यहां पे सारे value को put करें अब 3x square minus x minus 2 3x square minus x minus 2 की value क्या आई है 3x square minus x minus 2 की value x minus 1 x minus 1 और 3x plus 2 यह किसकी value आई है 3x square minus x 3x square minus 6 minus 2 की value आई है x square minus 7x plus 12 x square minus 7x plus 12 की value क्या आई है यहां हमारा x square minus 7x plus 12 x square minus 7x plus 12 यहां है इसकी value हमारी x minus 3 और x minus 4 आया है यहां पे x minus 3 और x minus 4 लिदे हैं यहां पे यहां पर जगा का प्रोल्ब्लम हो रहा है x square minus 4 x square minus 4 का हमारा क्या निकल कराया है हम पे x plus 2 और x minus 2 x plus 2 factor आया और x minus 2 और उसके बाद 3x square minus 7 x minus 6 का factor तो जितने भी हमारे चारों ट्रम्स थे उसके फैक्टर के वैलू यहाँ पर लिख दिया आप इसे जो कटता है उसे काट देंगे 3x-1 नहीं कट रहा है किसी चीज़ से 3x-2 और यह 3x-2 है उसके बाद यहाँ पर एक-3 है एक-1 है आप इसमार करा रहा है एक-3 यहाँ एक-4 है पूस्तर नमबर यह मारा पाईव करना है कि यहां पर यह बस ही 3 x 2 3 x 2 यह दूनों कटा बागी को यह नहीं कट रहा है तो यहां पर बागी चीजों का इस दिटील दिए रहते हैं तो x-1 यह वाला x-1 फिर x-2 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 यह तो हमारा नुमिरेटर में आ गया और दिनुमिरेटर में क्या है x-3 एक और x-3 है x-3 और x-4 यह दिनुमिरेटर में आ गया x-1 x-2 और x-2 नुमिरेटर में आ गया गया यह इसका अंसर हो गया यह कॉर्शन कौन सा था कॉर्शन नंबर बन का फाइब अगर हमारा चुटूरियल आप लोगों को पसंद रहता है तो प्लीज आप लोग लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल बेटन को दबाएं थैंक्यू